दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से ग्रो एप्लीकेशन में डीमैट अकाउंट आप कैसे ओपन कर सकते हैं, वो भी पाँच मिनट के अंदर। दोस्तों, इस एप्लीकेशन की खास बात यह है कि आप यहाँ पे फ्री में आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और जितना चाहें दोस्तों आप यहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हैं और विड्रॉल भी अपना पैसा कर सकते हैं। तो, तो दोस्तों आप किस तरीके से ग्रो एप्लीकेशन में अकाउंट आपको बनाना है सारा चीज़ इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा और ध्यान से ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बार में आना है। सर्च बार में आपको लिखना होगा ग्रो। ग्रो जैसे ही एप्लीकेशन सर्च करते हैं तो इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना होगा। आप चाहें तो दोस्तों हमारे दिए हुए लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप हमारे दिए हुए लिंक से डाउनलोड करते हैं तो सौ रुपये से लेकर आपको पाँच सौ रुपये तक का यहाँ पे आपको बोनस मिल जाता है फ़ोन में। इसके बाद ओपन पर करना होता है क्लिक। आप जैसे ही ओपन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इसका इंटरफेस देखने को मिल जाता है। नीचे में आप देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा कंटिन्यू विथ गूगल। यहाँ पे आपको सबसे पहले तो ईमेल आईडी से अपना साइन अप कर लेना है, जो भी आपका ईमेल आईडी है। इसके बाद यहाँ पे आप जैसे ही साइन अप करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले तो मोबाइल नंबर आपको डालना होगा, जो भी आप मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड करना चाहते हैं। चलिए हम अपना एक मोबाइल नंबर डालते हैं। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा सेंड ओटीपी पर आपको कर देना होगा क्लिक। तो आपके जो भी रजिस्टर्ड नंबर है उस नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा छः अंक है। उसके बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई पर कर देना होगा क्लिक। आपका जो भी यहाँ पे पेन नंबर होगा आपको यहाँ पे पेन नंबर डाल के इसके बाद आपको क्रिएट अकाउंट पर कर देना होगा क्लिक। तो दोस्तों जैसे ही आप पेन नंबर डालते हैं इसके बाद आपको क्रिएट अकाउंट पर कर देना होगा क्लिक। आप जैसे ही क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने जिनका भी पैन कार्ड का नाम होगा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं कंफर्म, कंफर्म पर आपको सिंपल कर देना होगा क्लिक। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा यहाँ पे आपको डाल के आपको नेक्स्ट पर कर देना होगा क्लिक। तो जैसे ही आप डेट ऑफ बर्थ डालते हैं इसके बाद आपको नेक्स्ट पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका जो भी जेंडर होगा आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना होगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मेल है तो फीमेल पर करेंगे क्लिक, और यहाँ पे अगर आप फीमेल है तो फीमेल पर करेंगे क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। अगर आप सिंगल है तो सिंगल पर करेंगे क्लिक, अगर आप मैरिड होंगे तो मैरिड पर आपको सिंपल कर देना होगा क्लिक। अब इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑक्यूपेशन आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर आप यहाँ पे प्राइवेट में जॉब करते हैं तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर आप पब्लिक सेक्टर में सर्विस करते हैं तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर आप स्टूडेंट होंगे तो यहाँ पे स्टूडेंट पर क्लिक करेंगे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट होंगे, अगर आपका बिजनेस होगा तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए यहाँ पे आपको जो भी है यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे इनकम देखने को मिलेगा। अगर आप यहाँ पे एक लाख से अगर आपका अधिक है तो यहाँ पे अप टू आपको वन लाख पर आपको क्लिक करना होगा। अगर आपका जो भी यहाँ पे इनकम होगा आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए यहाँ पे आपका जो भी इनकम होगा यहाँ पे सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रेंडिंग एक्सपीरियंस आपका जो भी होगा यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। अगर आप नया फ्रेशर हैं तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा नो एक्सपीरियंस, इस पर आपको सिंपल कर देना होगा क्लिक। अगर आपके पास एक्सपीरियंस होगा एक दो साल का तो आप वहाँ पर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपका जो भी मदर नेम होगा आपको यहाँ पे डालना है, फादर नेम आपका जो भी होगा यहाँ पे आपको डाल के आपको नेक्स्ट पर कर देना होगा क्लिक।
अब इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं म्यूचुअल फंड नॉमिनी आपको देखने को मिलेगा। अगर आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं किसी को नॉमिनी में तो यहाँ पे आपको यस पर करना होगा क्लिक। आपका जो भी यहाँ पे रिलेशनशिप होगा उस नॉमिनी वाला आदमी से, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे आप जैसे कि अगर आप ब्रदर को रखना चाहते हैं नॉमिनी में तो यहाँ पे आप अपना ब्रदर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपका जो भी नॉमिनी का नाम होगा यहाँ पे डालेंगे, उनका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर कर देना होगा क्लिक। तो चलिए हम बाद में करना चाहते हैं तो यहाँ पे इस पर नो पर करते हैं क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको इस पर कर देना होगा क्लिक नेक्स्ट पर। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। आपका यहाँ पे जो भी आपका बैंक होगा यहाँ पे आपको डालना होगा। एक बात ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे आप जो भी बैंक अकाउंट डालेंगे उसी बैंक अकाउंट से आप डिपॉजिट कर सकते हैं और उसी बैंक अकाउंट से आप यहाँ पे क्रेडिट भी कर सकते हैं। कहने का मतलब है दोस्तों, आप यहाँ पे जो भी बैंक अकाउंट डालेंगे उसी बैंक अकाउंट से आप यहाँ पे पैसा जमा भी कर सकते हैं, उसी बैंक अकाउंट से आप पैसा विड्रॉल भी यानी कि पैसा भी निकाल सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम अपना जो भी बैंक है यहाँ पे हम डालेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारा पीएनबी का है तो यहाँ पे हम पीएनबी लिखेंगे और यहाँ पे जैसे ही हम पीएनबी लिखते हैं तो यहाँ पे हमारा जो भी बैंक है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा पंजाब नेशनल बैंक। यहाँ पे हम सिंपल कर देंगे क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपका जो भी ब्रांच का आईएफएससी कोड होगा यहाँ पे आपको डाल देना होगा, जो भी आपका बैंक का ब्रांच का कोड होगा। आईएफएससी कोड डालते ही आपका यहाँ पे जो भी ब्रांच का कोड होगा यहाँ पे आपका देखने को नाम मिल जाएगा। इस पर आपको सिंपल कर देना होगा क्लिक। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा इंटर बैंक अकाउंट नंबर, आपका जो भी बैंक अकाउंट नंबर है यहाँ पे आपको डालना है। इसके बाद आपको वेरीफाई बैंक पर आपको कर देना होगा क्लिक। तो दोस्तों आप जैसे ही वेरीफाई बैंक पर क्लिक करते हैं तो आपने यहाँ पे जो भी बैंक अकाउंट डाले हैं उस नंबर पर एक रुपया भेजा जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो भी यहाँ पे बैंक होगा उस नंबर पर आपका एक रुपया वेरीफाई कर के वेरीफाई करने के लिए एक रुपया भेजा जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा बैंक अकाउंट जो है वेरीफाई हो चुका है। तो दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट स्टेप में आपको देखने को मिलेगा digi locker documents for K Y C. यहाँ पे आपको के वाई सी करने के लिए आपको यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा प्रोसीड फॉर के वाई सी। सिंपल यहाँ पे आपको कर देना होगा क्लिक। तो चलिए यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन आपको देखने को मिलेगा, आप चाहें तो पूरा रीड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे में आपको देखने को मिलेगा सिंपल यहाँ पे आपको कर देना होगा क्लिक। यहाँ पे आपको सबसे पहले तो आधार नंबर आपका जो भी है यहाँ पे आपको डालना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर कर देना होगा क्लिक। आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा टेक ए फोटो। आपका जो भी यहाँ पे फोटो है यहाँ पे आपको अपलोड करना है। अपलोड करने के लिए नीचे आप देख सकते हैं आपको कैमरा पर सिंपल करना होता है क्लिक। दोस्तों आप जैसे ही फ़ोटो को कैप्चर करते हैं इसके बाद यहाँ पे आपके सामने एक छोटा सा वीडियो आपको रिकॉर्डिंग करना होता है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एक नंबर। उस नंबर को आपको वीडियो में रिकॉर्ड करके आपको यहाँ पे कैमरा पर कर देना होगा क्लिक। तो दोस्तों वीडियो में आपको कुछ इस तरीके से आपको वीडियो रिकॉर्ड करना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको नेक्स्ट पर सिंपल करना होता है क्लिक। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका यहाँ पे जो भी पैन कार्ड का फ़ोटो होगा यहाँ पे आपको सिंपल यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं अपलोड करने के लिए आपको देखने को मिलेगा एक हो गया कैमरा, दूसरा हो गया गैलरी। यहाँ पे आप चाहें तो दोनों में से कोई एक को सेलेक्ट करके आप अपलोड कर। तो दोस्तों जैसे ही आप अपलोड करते हैं अपना पैन कार्ड, इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ टाइम लग सकता है, आपको वेट कर लेना होगा जब तक यहाँ पे न्यू पेज ओपन ना हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा एड्रेस वेरिफिकेशन। आपका जो भी एड्रेस वेरिफिकेशन होगा यहाँ पे आपको करना होगा। जैसे कि एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए आपको इनमें से कोई भी एक आपको डॉक्यूमेंट्स लगेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं आधार कार्ड, पासपोर्ट, नहीं तो ड्राइवरी लाइसेंस, नहीं तो वोटर आईडी कार्ड, जो भी आपके पास होगा यहाँ पे आपको उसका अपलोड कर देना होगा फोटो। अपलोड करने के लिए नीचे आप देख सकते हैं प्रोसीड टू अपलोड पर करेंगे क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपका जो भी आधार कार्ड होगा यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है। दोस्तों आधार कार्ड का फ़ोटो जो है आपका बैक साइड और फ्रंट साइड टाइप का दोनों होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने जो भी आधार कार्ड का नंबर होगा यहाँ पे आपको डाल देना है, एड्रेस आपको डालना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे जो भी आपका पिन कोड होगा डालना होगा, स्टेट आपको सेलेक्ट करना होगा जो भी स्टेट होगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको कन्फर्म पर कर देना होगा सिंपल क्लिक। अब दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही अपलोड कर देते हैं आपका जो भी डिटेल्स है, इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, आप ऊपर में देख सकते हैं सिग्नेचर वेरिफिकेशन। आपको यहाँ पे सिग्नेचर कर लेना होगा। सिग्नेचर कैसे करते हैं हम आपको बता रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा प्रोसीड टू सिग्नेचर। यहाँ पे आपको सिंपल करना होगा क्लिक। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो इसके सामने आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपका जो भी नाम होगा सिम इसी के बॉक्स के अंदर आपको टाइप कर देना होगा। फॉर एग्जाम्पल हमारा जो भी सिग्नेचर है यहाँ पे हम अपना सिग्नेचर करेंगे। सिग्नेचर हो जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सबमिट पर आपको सिंपल करना होता है क्लिक। यहाँ पे आप जैसे ही सबमिट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका जो भी सिग्नेचर होगा यहाँ पे आपका अपलोड हो जाएगा। अपलोड हो जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं नीचे में देखने को मिलेगा प्रोसीड टू आधार साइन। यहाँ पे आपको ई साइन पर करना होगा क्लिक। यहाँ तो दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनल स्टेप में आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको वेट कर लेना होगा जब तक यहाँ पे कंप्लीट आपका केवाईसी ना हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका यहाँ पे कंप्लीट होने में केवाईसी कम से कम 24 आवर्स लगते हैं। 24 घंटे के अंदर आपका जो है यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है केवाईसी। केवाईसी कंप्लीट होने के बाद आप बहुत आसानी से ट्रेंडिंग वगैरह भी कर सकते हैं ग्रो एप्लीकेशन में। तो आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम मिलते हैं किसी और ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।